मन्दा किस सहयक नदी मैं आज सुबह एक गलेसिर के डोटने से एक भीशन तरास्दी वहाँ पर गटित्वी है इस भीशन तरास्दी के प्रती उत्राखन के उन पीडित परिवारों के प्रती और नागरिकों के प्रती हमारी संभी दनाएं है जोकि अलकनन्दा गंगा जी की सहयक नदी है और इसलिए इबाड का खत्रा गंगा नदी में भी संभावित है यद्देपी उत्राखन सरकार सक्री होकर के वहाँ पर कारे कर रही है वहां के माने मुख्यमंत्री जी स्वयम भी इस पर नजर रखते हुए स्वयम घटना स्थल की और रवाना हुए है माने गरह मंत्री जी ने भी और माने प्रधान मंत्री जी ने भी इस पूरे घटना करम के प्रती एंडियारेप को और अन्य संस्थाओं को पहले से अलट करके बचा और रहत कार्णियों को तेज करने के बारे में वहाँ पर आउस्था निर्देश जारी किये है उत्तर प्रधेश के अंदर गंगाजी का बहा उस्तल सरवाधिक है लगवग एक हजार किलोमीटर गंगाजी उत्तर प्रधेश की भूमी से होकर के गुजरती है हम लोगोंने पूरी तरह सतरक्ता बरती है घटना के तुरंथ बाद हमें जानकारी मिल गई थे और हम लोगोंने अपनिया जल सक्ति विभाग को पहले से अलर्ट कर दिया है ग्रे विभाग एक एक गधिविदी पे नजर रख रहा है उत्राखड में इस्तिती इस समय जलस्तर अलकनंदा का सामान्य के और तेजी के साथ बढ़ रहा है और हमारा अनुवान है कि ये जल नीचे आने में इसको समय लगेगा हर इद्वार के बाद नरोरा और फिर बिजनौर ये जो बैरा जाएंगे यहाँ पर हम इस पूरे जल को एब्सॉर्ब कर लेंगे कहीं कोई ऐसी समस्या नीचे नहीं आने वाली है लेकिन फिर भी हम लोगोंने सभी 25 जन्पद जो प्रदेश के अंदर जहां से गंगा जी होके गुजरती है उन सभी जन्पदों में पहले से सतर्कता बरत्ते भी वहाँ पर अलड़ चारी किया है हमारा यहाँ प्रदेश का गरे विभाग, राजश्र विभाग, आप्दा प्रबंदन से जुड़े भी हमारा HDRF, ये सबी इसके पुरी तरह सतर्क तावरत्ते भी यहाँ पर पुरी निगार रखे हुए हैं, उत्राखंड सरकार को और वहाँ के नाक्रीकों के पुरी हमारी पुरी संभिद्ना है, और आउसिकता पढ़ती है, तो जैसे भी अगर कोई सहयोग उत्राखंड, सरकार हम से कोई किसी प्रकार के सहयोग ये पिक्साद रखेगी तो उत्तर प्रदेश सरकार उसमें भरपूर सहयोग करने को तयार है और हम लोग यहाँ पे SDRF की हमारे पास अच्छी विवस्ता है और भी अन्य प्रकार से जो भी सहयोग क्या हुशिक्ता पड़ेगी उत्तर को किसा कि बादा